हाई फ्रेंड्स आज हम फैवी कोल जैसा ग्लू घर पर बनाएंगे जो कि सिर्फ दो रुपए की खर्चे में बनके तयार हो जाएगा चलिए शुरू करते हैं फैवी कोल ग्लू बनाने के लिए मैंने आपर एक प्लास्टिक का बाउल लिया हुआ है इसमें हम तीन चमच के जितना ये मैदा डाल देंगी अगर आपके पास मैदा नहीं है तो आप इसे आटे से भी बना सकते हैं तो ये दिखिए तीन चमच के जितना ये मैदा था मैंने इसमें डाल दिया हुआ है अब उसी चमश से नाप करके हम इसमें दो चमश चीनी डालेंगे यह दिखी मैंने दो चमश चीनी डाल दी हुई है एक चमश नमक डाल देंगे जो कि घर में रेगुलर नमक यूज होता है वही डालना है अच्छे से मिला देंगे इन सारी चीजों आप जहें तो इसमें powder सुगर का इस्तमाल कर सकते हैं या जो भी आपके पास अवलेबल हो आप हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल देंगी यहाँ पर मैंने 1 cup से थोड़ा सा कम पानी लेा हुआ है थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके मिसका घोल तयार करेंगे नहीं तो इसमें गुटलियां आ जाएंगी तो हमें इसके लिए बिल्कुल लंप्स फ्री बैटर तयार करना है तो यह दिखें फ्रेंड्स इस तरह से हम और थोड़ा सा पतला करेंगे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है तो इतने खोल बनाने में पूरा एक कप के जितना पानी लग जाएगा यह दिखें मैंने पूरा एक कप पानी डाल दिया हुआ है थोड़ा सा कम था अच्छे से मिला लेंगे आप देख पा रहे होंगे इ इससे तरीके का हमें घोल तयार करना है अब हम इसके कडाही या पैन में डाल देंगे गेस ऑन करेंगे और गैस ऑन करने के बाद हम इसके कंटिन्यू चलाते रहेंगे नहीं तो इसमें लम्प्स आ जाएंगे ऐसे आपको चलाते रहना है थोड़ी देर में आप देखेंगे कि यह जो glue है बनना स्टार्ट हो जाएगा और मिश्टन काफी थीक हो जाएगा तो बस इसे लगतार चलाते रहे तो यह देखें इस तरह से इसका color जब यह अच्छे से पक जाएगे तो इसका color थोड़ा सा चें लेगर डाल देया हुआ है जिससे कि इसकी thickness भी थोड़ी सी कम हो जाएगी और इसकी self life बढ़ जाएगी यह दिखें अगर आपको यह थोड़ा सा थिक लग रहा हो तो आप इसे थोड़ा सा पानी डाल करके और भी बतला कर सकते हैं तो यह लीजे फ्रेंस glue हमारा बनके तया है अगर आपको ठीक लगे तो थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और यह बिल्कुल वैसे ही काम करेगा जैसे कि आप मार्केट से फैवी को लाते हैं तो बच्चों को बहुत जरूरत होती है इस glue की जो कि हम मार्केट से लेके आते हैं तो इस तरह से आप घर पर बना के रख लीजिए और इस्तेमाल कर लीजिए यह देखिए मैं आपको इसमें यह इस तरह से चिपका के दिखाती हूँ तो यह मेरे बच्चे की नोटबुक है इस तरह से हमने इसमें glue लगाया और इसे अच्छे से चिपका देंगी बहुत अच्छे से चिपक जाता है जिस तरह की हम वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक जरूर कीजिएगा